मैं कल मैंने लोकसभा में भी जो बोल रहे थे क्योंकि आदत पड़ी हुई ये लोकसभा की सबके भाशन को हम लोग सुन रहे थे निर्मिला जी का माने मंत्री जी का भी रिपलाई भी सुना और बहुत सारी बातें सबज में आई मुझे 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 प्रेमचन जी की एक रचना याद आ गई गो दान गो का दान एक बहुत आरी अगरी फैमिली थी जो पूरे जिंदगी भर सपना देती रही कि अपने बच्चों को दूद और दहीं खिला पाए एक गाएं को पाल के लेकिन उसका पती बिमार पढ़ता है और शया पर होता है पांच मिनट बाद उसकी डेथ होने वाली होती है और पंडी जी आते हैं और कहते हैं कि गो दान कर दीजिए तो आपका पती स्वक सिधार जाएगा उसकी पत्नी घर से गई एक रुपय का सिक्का लेकर आई और पंडी जी को दिया और कहा पंडी जी मेरे घर में यही एक रुपया बचा है पूरी जिन्दगी मेरा पती दूद और दहीं के सपने लेकर गो पालने के सपने देख रहा था और आज आप कह रहे हैं कि स्वक हाने के लिए गॉआ का दान कर दीजीए पोल रही हूँ कि यह ऐसका गरीब के पेट में लात मारी जा रही है आप सारा ठीक्रा यूक्रेवीं की लडाई पर ठोक रहे हैं आप को लिक ने जो hem नोड़बंदी आर Kis Brendan जब हमारे डिश की आर्थिक स्थीति बिलकुल स्टेबल थी उस वक्त नोड़बंदी नहीं कीजिए नहीं कीजिए नहीं कीजिए आपके schwargyat किνηनी नहीं नहीं fim कहा था कि नहीं करनी चाहिए नोट बंधी उस दिन ते आग तक हम अपने देश की आर्थिक स्थिति को सभाल नहीं पा रहे हैं मैं 2013 का प्रधान मंत्री जी का भाशन याद कर रही थी जिन पर उन्होंने कहा था कि मनमोहन zony मेंगाई का मह नहीं बोलते कर प्लीज मनमोहन सिंव जी आए मेंगाई के बारे में बताये कि कब कम होगी उन्होंने कहा मरो तो मरो आपका नसीद ये प्रधान मंत्री मोदी जी के Physics थे मनमहुन सिंग जी के लिए उन्होंने कहा था कि आप गरीबों के लिए क्या रहे हैं मरो तो मरो आपका नसीब मुझे फिर याद आ रहे है कोविट का वक्त जब करोड़ों लोग सडकों में चल रहे थे हजार हजार किलोमेटर चल के जा रहे थे तो मुझे लगता है मोदी साब यही कह रहे थे मरो तो मरो आपका नसीब क्योंकि उस वक्त गरीब को पैसा देना था तो आपने क्या बोला सारे घरीब घर से बाहर निकलो और थालिया बजाने का काम करो थालिया बजाने से आपके प जब किसान आत्मत्या कर रहा होता है तो आपके कान में आप रूई डाल के सोजाते हो I wish किसमिती जी आईए और हम लोगे साथ अगर आप चीक चीक के उस बच्चे की पुकार और दर्थ को समझ रही थी तो आईए ने आज आज गया सिलिंडर 10.054 रुपए हो गया है आज आप हमारे साथ चीक चीक कर गरीबों की बात करिए अपने घर की रंजिश्मत निकालिए प्लीज आप मंत्री इसके बाद मैं सुश्मा जी का मानिय मंत्री सवाल नहीं करना चाहिए आज मुझे क्याना पढ़ रहा है कि अगर सुष्मा जी होती तो वो निश्चित बोलती कि ये सवेदन हीर सरकार है, हमारी ही सरकार है, ये विश्वास घाती सरकार है, हमारी ही सरकार है मुझे डर लगता है जब मैं प्रदार मंतरी की उस स्पीश को सुनती हूँ, जो उन्होंने कहा था कि घर में चुला नहीं चलता है, बच्चे भूग से रोरो कर सोते हैं, और मा आख में आसू लेकर चुप हो जाती है, जब आसू की बात पीम सापके मुझ से सुनते हैं, तो ह हिलाए पसीज गई, हम सब ने सबसीडी छोड़ दी, आज हर्श क्या हुआ, आज आपने सोला सो रुपए का एक जुन जुना पकड़ा कर, साथ करोड लगभग, लोगों को आपने चुला और गैस दिया, आपको मालूम था कि गरीब आपके जहासे में फसेगा, एक चुना और दो चुना आपने उजुला योजना से निकाल लिए, उसके बाद क्या हुआ, क्या वो सोला सो रुपए, वो सबसीडी, जिस रेवडी की बात, आज मोदी सहाब कर रहे है, प्रदान मंत्री सहाब कर रहे है, क्या वो रेवडी नहीं थी, लेकिन वो रेवडी में फर्क गरीबों के लिए नहीं थी, गैस एजन्सिस के लिए थी, आप सोला सुर्पे गरीबों से ले रहे थे, बाकी का पैसा सरकार दे रही थी, किसका दे रही थी, टैक्स पे ही का दे रही थी, उसके बाद क्या हुआ, आज आकड़ा इतना वक्त नहीं है, लगबग साथ करोड भर, जिसमें 4.5 करोड वो लोग है जो हुज्वना के तहते है, एक साल में एक भी गैस रिफिल नहीं करा रही है, साल में एक रिफिल प्यार रही है, ये किसको दिया था जूुर्णा, ये किसकी रेवडी थी, रेवडी तो प्रदान मंत्री साव आपने भी दी, काल मैं सु बोल रहे थे लोगरे वाई उस वक्षभ भी उस वक्षभ भी आपके टाइम पर 900 रुपए ग्यास रिंडर था मानते हैं 900 रुपए था लेकिन हम अपनी रेवनियां गरीबों में दे रहे थे दिल्कुल 400 रुपए कम में ग्यास सिलिंडर दे रहे थे हम गरीबों की मदद कर रहे थे हम उनके साड़े तीन तीन लाग करोड रुपे माफ ने कर रहे थे हम गरीबों को दे रहे थे आप सिक खाथ सुरक्चा की बात कर रहे एक तरफ मोधिस आप कहते हैं कि रेवडी बाटना बहुत खतरनाक है मैं प्रदान मंत्री सहाब सभाबती जी के मादम से बोलूं एक और रेवडी की आप दिलाना चाहती हो आपको जीओ आप एक तरफ कह रहे हैं कि रेवडी नहीं खिलानी चाहिए आपने क्या किया पूरे देश को जीओ का रेवडी खिलाई पहले बोला मुफ्त में दे रहे हैं मुफ्त में दे रहे हैं मुफ्त में दे रहे हैं जब आ आपको जरूर कहना चाहूंगी कि मेरी बात हो रही थी एक छोट सी चिलाने वाला व्यक्ति है उन्होंने सुभे बोला कि जी अस्टी जी असिटी निर्मला जी का कल्में बाशन सुन रही थी उन्होंने बोला कि लगभग एक लाग पैतालिस लाग करोर GST something मेरे आखड़े गलत हो सकते है कि इस पार भी हमने GST से पाया मैं मंत्री साब से पुछना चाहूंगी आप GST तो पा रहे हैं जो लोग काम कर रहे हैं फैक्ट्रिया चिला रहे हैं विदिन मंत उनको ब्यास, बैंक का ब्यास भी देना पड़ता है, GST भी गौर्मेंट को देना पड़ता है पंदा दिन के अंदर अगर वो नहीं देंगे तो आप LNT लगाते हैं लेकिन उनका GST का इंपूट आपको कितने दिन में देना था एक-एक साल लगाकर आप उनका इंपूट नहीं देते हैं, क्या खरबो रुपए आप उनके इंपूट से बना के क्या सरकार पूरे देश को उसी इंपूट से चला रही है क्या तीसरी बात, तीसरी बात, मैं एक बच्चे से मिली, 16-17 साल के बच्चे से आप GST लगा रहा है 5%, आप GST लगा रहा है 12-18%, दोनों ही GST में आम आदमी मरता है किसी ने बोला कि 5% GST से किसको फर्क पड़ेगा, पड़ता है, जो व्यक्तिव रिधा पेंशन 500 रुपए के लिए आठ घंटे लाइनों में खड़ा होता है, पूरा महीना चलाता है, अगर उसको 5% GST लगता है तो फर्क पड़ता है आप कहते हैं कि नहीं खुला जो गरीब है, वो खुलेगा खाता है, उसको फर्क नहीं पड़ेगा मैं आप से पूछती हूं कि क्या आप चाते हैं जिन्दगी मार वो गरीब ठेले में मख़्ी लगता हुआ खाना ही खाता रहे क्या उसका हक नहीं है कि वो पैकिंग खाने को खाए क्या उसका नहीं है कि राइट रूपे की लसी चार्ज दूद धहीं हम सब बच्चे स्कूल से आते हैं तो जाके किसी भी एंडी एंडी एंडीसी के उससे चार्ज लेते हैं तो क्या उसमें आप 12-18 परसंट जो लगा रहे हैं वो क्या गरीब अमीर खाता है किया किसी करोड़पती का बच्चा वो टैट्रा वाली लसी पीता है जिसके लिए आप क्या रहें कि 12-18 करनी है मुझे बच्चा बोल रहा कि माडम आप लोग सदन में बोलते हैं राइट रंजता जी ने आपने जयारा समय दिया थैंक्यू सर प्लीज सर प्लीज दैनेवार और डॉक्टर फाउजिया खान डॉक्टर फाउजिया कान दो मिनट एकस्ता दिया मैंने आपको आपने आप पुर्टिकल सवाल उसमें ब 10 रुपे का जूस पियें तो वो महंगा इस्कूल में जाएं तो पैंसिल रबर इरेजर कटर महंगा तो आदमी जाए तो कहां जाए एक तरफ आप लोट कोविड में 23 करोड को गरीबी निखा में लेकिया गए 98 परसंट लोग कि सारी आमदनी घड़ गई मैं आपसे एक रि और विदिन फोर मन्त में दबारा 59 में लेकर आगे थे क्या आप लेकर आएंगे मैं आपसे आग्रा करती हूं कि प्लीज जाहां पर कांग्रेस इस देशी आर्ट की तिपी को छोड के गई थी